आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
ओके गाइस, हमारे आज का टॉपिक है line of symmetry of a parallelogram. So हम parallelogram की लाइंस ऑफ SYMMETRY के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। सो इसके लिए हमें सबसे पहले पता होना चाहिए कि लाइन ऑफ SYMMETRY क्या होता है। ये हम अभी तक पिछली वीडियोस में पढ़ते आ रहे हैं। सो मैं एक बार फिर से रिकॉल कर देता हूँ। लाइन ऑफ SYMMETRY होता क्या है कि अगर हमारे एक इमेज है, सपोज कर लेते हैं ये हमारी एक इमेज है, ठीक है। सो लाइन ऑफ SYMMETRY होती क्या है कि वो हमारे इमेज को दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करती है। सो यहाँ पे ये लाइन ऑफ SYMMETRY हो गई। तो ये हमारे इस इमेज को दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करती है, सच दैट जब हम इस लाइन के अराउंड अपनी इमेज को रिवॉल्व करेंगे, इस लाइन के अराउंड अपने इमेज को फोल्ड करेंगे, तो वो हमारे सेकेंड पार्ट हमारे फर्स्ट पार्ट के ऊपर कोइंसाइड कर जाएगा, ठीक है। इसको कुछ एक एग्जांपल, अगर हम रियल लाइफ एग्जांपल देखें, जैसे कि हमारी एक टी शर्ट हो गई, हमारी जीन्स हो गई। अगर हम इनको देखते हैं कि ये हमारी लाइन ऑफ SYMMETRY होती है, अगर हम टी शर्ट को सेंटर से फोल्ड करें तो हमारा फर्स्ट पार्ट हमारे दूसरे पार्ट के ऊपर एग्जैक्टली कोइंसाइड कर जाएगा, लेफ्ट वाला राइट के ऊपर। ऐसी हमारी जीन्स में भी होता है, लेफ्ट वाला राइट के ऊपर एग्जैक्टली इक्वल इक्वल वे में उसको कोइंसाइड करता है। सो ये सब हमारी लाइंस ऑफ SYMMETRY होती हैं कि वो लाइन जो हमारी इमेज को एग्जैक्टली दो पार्ट्स में डिवाइड कर दे, ठीक है। सो अब हम पढ़ेंगे कि line of symmetry of a parallelogram क्या होता है। सो, उसके पहले हम एक parallelogram बना लेते हैं। ये हमारा एक parallelogram है, ठीक है। सो, इसके अंदर हमारी लाइन ऑफ SYMMETRY क्या होगी? सो, बेसिकली हमारी parallelogram में लाइन ऑफ SYMMETRY नहीं होती, it has no line of symmetry. हमारा पॉली हमारा जो parallelogram होता है वो हमारी एक इस टाइप की फिगर होती है जिसके अंदर हमारी लाइन ऑफ SYMMETRY एग्जिस्ट ही नहीं करेगी, ठीक है। अगर हम इसको हम चेक भी कर सकते हैं, अगर मैं इसको यहाँ से सपोज कर लेते हैं, मैं यहाँ सेंटर से अगर एक लाइन ऑफ SYMMETRY बनाता भी हूँ ना, तो अगर मैं इसको रिवॉल्व इसको इस लाइन के अराउंड रोटेट करूंगा तो ये मेरा एग्जैक्टली कोइंसाइड नहीं करेगा। मेरा ये वाला पार्ट यहाँ जब यहाँ रोटेट होगा तो ये मेरा ये वाला पोर्शन जो होगा ना वो इस पॉइंट से आगे जाएगा। ये हम इसको प्रैक्टिकली टेस्ट भी कर सकते हैं एक शीट ऑफ पेपर लेके। अगर हम उसको इसी शेप में कट करें और अगर हम उसको किसी भी डायरेक्शन में, कैसी भी डायरेक्शन में, किसी भी वे में फोल्ड करें, वो हमारे एग्जैक्टली कोइंसाइड नहीं करेगा। तो इसलिए हमारी parallelogram के अंदर कोई भी लाइन ऑफ SYMMETRY नहीं होती। सो, ये हमारा टॉपिक था कि लाइन ऑफ की line of symmetry of parallelogram क्या होगी। सो हमने parallelogram के बारे में पढ़ा। Parallelogram हमारी इमेज होती है जिसके अंदर हमारी डायगोनल्स ऑपोजिट साइड्स की लेंथ इक्वल होती है, इन दोनों की लेंथ इक्वल होगी, इन दोनों की लेंथ इक्वल होगी, बट हमारी जो लाइन ऑफ SYMMETRY इसके अंदर कोई भी नहीं होती, ना वो सेंटर में एग्जिस्ट करती है ना वो डायगोनल में एग्जिस्ट करती है, क्योंकि अगर हम इसको डायगोनल के अराउंड रिवॉल्व करें तो भी हमारा सिमेट्रिकल नहीं होगा। बट parallelogram के कुछ स्पेशल केसेस होते हैं, जैसे कि रोम्बस, रेक्टेंगल, स्क्वायर, ये हमारे parallelogram के कुछ एक स्पेशल केसेस होते हैं। इन केसेस के अंदर हमारी लाइन ऑफ SYMMETRY एग्जिस्ट करती है, बट parallelogram के अंदर हमारी लाइन ऑफ SYMMETRY एग्जिस्ट नहीं करती। सो ये हमारा आज का टॉपिक था। अब हम अगले अगले टॉपिक्स में इन्हीं तीन रोम्बस, रेक्टेंगल, स्क्वायर इनकी लाइन ऑफ सिमेट्रीज के ऊपर डिस्कशन करेंगे।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।